नमः संस्कृताय। आज हम कक्षा सात की sanskrit पीयूषम् के सप्तदशः पाठ अर्थात सत्रहवें पाठ, जिसका शीर्षक है समाज निर्माणे नारीणाम भूमिका, समाज के निर्माण में नारियों की भूमिका, इसका आज हम अभ्यास कार्य करेंगे। उच्चारणम कुरुत पुस्तिकायां च लिखत। उच्चारण कीजिए, पुस्तिका में लिखिए। यहाँ कुछ शब्द दिए गए हैं, इनका उच्चारण करके आपको अपनी पुस्तिका में सुंदर सुंदर इनको लिखना है। ये कार्य आप स्वयं करेंगे। पूर्ण वाक्येन उत्तर, पूर्ण वाक्य में उत्तर दीजिए। समाजस्य निर्माणे कासां महती भूमिका स्वीक्रियन्ते। समाज के निर्माण में किनकी महत्वपूर्ण भूमिका स्वीकार की जाती है? तो बच्चों देखो कितना आसान है इसका उत्तर बनाना। कासाम के स्थान पर लिख देंगे नारी नाम। समाज के निर्माण में नारियों की महत्वपूर्ण भूमिका स्वीकार की जाती है। समाजस्य कल्याणम कदा भवति? समाज का कल्याण कब होता है? यदा स्त्री पुरुषयोः संभावो भवेत् तदा समाजस्य कल्याणं भवति। प्राचीन काले अस्माकं देशे काः विदुष्यः आसन्? प्राचीन काल में हमारे देश में कौन विदुषियां थी? इसका भी बच्चों कहा के स्थान पर स्त्री है लिख देंगे तो उत्तर बन जाएगा। प्राचीन काल में हमारे देश में स्त्रियां विदुषियां थी। विदुष्यः नार्यः का, विदुषी नारियां कौन कौन थी? तो इसमें हम लिखेंगे अपाला, घोषा, लोपामुद्रा प्रभृतयः विदुष्यः नार्यः अभवन्। गार्गी केन सह शास्त्रार्थम अकरोत्? तो केन के स्थान पर आ जाएगा याज्ञवल्क्येन। गार्गी याज्ञवल्क्येन सह शास्त्रार्थम अकरोत्। मैत्रेयी कीदृशी आसीत्? मैत्रेयी प्रज्ञावती सूक्ष्म विवेचिका चासीत्। आधुनिक समाजे स्त्रियः केषु क्षेत्रेषु स्वकीयं योगदानं कुर्वाणाः दृश्यन्ते? आधुनिक समाजे स्त्रियः केषु के स्थान पर आ जाएगा सर्वेषु कर्म क्षेत्रेषु के साथ लगा देंगे कर्म क्षेत्र, सर्वेषु कर्म क्षेत्रेषु स्वकीयं योगदानं कुर्वाणा दृश्यन्ते। तो आसान है ना बच्चों। पदेषु संधि विच्छेदम कुरुत। यहाँ पर कुछ पद दिए गए हैं, इनका संधि विच्छेद करना है। तथैव तथा धन एव, चंद्रोपरि चंद्रधन उपरि, क्षेत्रेपि क्षेत्रे धन अपि, शास्त्रार्थे शास्त्रधन अर्थे।
निम्नलिखित पदेषु उपसर्गम लिखत। यहाँ जो पद दिए गए हैं इनमें से उपसर्ग लिखना है। विजयम में वि उपसर्ग है, संलग्न में सम, प्रचलित में प्र उपसर्ग है और प्राध्यापक में भी प्र उपसर्ग है। मंजूषातः पदानि चित्वा वाक्यानि पूरयत। मंजूषा से पद चुनकर वाक्य पूर्ण कीजिए। वैदिक वाङ्मये नार्यः विदुष्यः अभवन्। साम्प्रतं मनुष्याणां जीवनदृष्टिः परिवर्तिता। मंडन मिश्रस्य पत्नी भारती अति विदुषा विदुषी आसीत्। भारोत्तोलने कर्णमल्लेश्वरी पदं प्राप्तवती। पदकम होना चाहिए, पदम नहीं। संस्कृत भाषायाम अनुवादम कुरु। संस्कृत भाषा में अनुवाद कीजिए। समाज में स्त्री और पुरुष का महत्व समान है। समाजे स्त्री पुरुषयोः समानः महत्वः। स्त्री और पुरुष की समानता की भावना प्राचीन काल से है। स्त्री पुरुषयोः समता भावः प्राचीन कालादेव प्रचलितः अस्ति। वह युद्ध तथा यज्ञों में भी भाग लेती थी। सा युद्धे यज्ञे च सम्मिलिता आसीत्। माता बच्चों की प्रथम शिक्षिका होती हैं। माता बालकानां प्रथमा शिक्षिका भवति। इस समय भारतीय राजनीति में महिलाओं की महती भूमिका है। अधुना भारतीय राजनीत्यां महिलानां महती भूमिका अस्ति। मम माता इति विषये संस्कृत भाषायां पंच वाक्यानि लिखत। मम माता इस विषय पर संस्कृत भाषा में पांच वाक्य लिखिए। यह आपको स्वयं करना है। बच्चों, इस प्रकार से आपको इस पाठ का अभ्यास कार्य तैयार करना है। मैं आपकी सहायता के लिए इस पाठ का संक्षिप्त हल भेज रही हूँ। आप लोग इसको देखकर ध्यान से अपना अभ्यास कार्य तैयार करें। और बच्चों, इसी के साथ आज हमारी यह पुस्तक पूर्ण हो गई है। धन्यवाद।